साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एनआईओएस डीएलएडी से संबंधित बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज और लेटेस्ट अपडेट आया है। और जैसा कि दोस्तों आपको कोई भी अपडेट आती है एनआईओएस डीएलएडी से संबंधित तो आपको इस चैनल पर सबसे पहले अपडेट देखने को मिलता है। तो दोस्तों जिसका भी एनसी या जिसका इम्प्रूवमेंट हो गया था उसको लेकर एक बहुत ही बड़ी यहाँ पर राहत भरी खबर और न्यूज निकल के आई है, जो कि यहाँ पर प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने जो है क्षेत्रीय कार्यालय को एक लेटर लिखा है। तो इस लेटर में क्या-क्या बातें लिखी गई है, साथ में दोस्तों अखबार के माध्यम से भी अपडेट आया है, तो पूरी खबर को देखेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही अपडेट आपको जो है रेगुलर अपडेट देखने को मिलती है। यानी किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं तो इस चैनल से जुड़े रहिए, सबसे लेटेस्ट और जो है प्रमुखता से आपको खबर देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे एनआईओएस डीएलएडी से संबंधित बहुत सारे टीचर का कमेंट आ रहा था कि सर एनसी को लेकर कुछ अपडेट है कि नहीं। तो दोस्तों कुछ जो है टेक्निकल इश्यूज थे और मेरी साउंड आप देख सकते हैं थोड़ी सी जो है तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं अपडेट नहीं दे पा रहा था, लेकिन अब जो है अपडेट लग, लगातार आएगी जैसे जैसे यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षा निदेशक जो कि डॉक्टर रंजीत कुमार बिहार शिक्षा विभाग के क्षेत्रीय कार्यालय को जो है एक पत्र लिखा है और इस पत्र में क्या कहा गया है विषय में यहाँ पर पूरी अपडेट यहाँ पर लेंगे। देख तो आज के न्यूज अखबार के माध्यम से क्या अपडेट निकल के आई है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देखेंगे। तो वीडियो बहुत खास होने वाली है। अगर आपका इम्प्रूवमेंट हो गया है या, या एनसी को लेकर आप प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखिए, पूरा देखिए। और दोस्तों आपको बता दूं कि आप नीचे में जरूरी comment कीजिए कि आप किस रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, ताकि आपके भी रीजनल सेंटर में इस तरह का अपडेट आए तो सबसे पहले आपको इस न्यूज़ के इस चैनल के माध्यम से मिल पाए। तो सबसे पहले इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके ऑन नोटिफिकेशन को प्रेस कर ले ताकि कोई भी अपडेट आए सबसे पहले आपको मिल पाए। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो कि बिहार शिक्षा विभाग के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार जो कि निदेशक है प्राथमिक शिक्षा विभाग, सेवा में क्षेत्रीय निदेशक राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान ललित भवन पटना को एक पत्र लिखा गया है। आपको ज्ञात होगा कि ये जो प्रशिक्षण किया गया था 17-19 का सेशन में किया गया था। उसके बाद बहुत सारा शिक्षकों को जो है एनसी को लेकर प्रॉब्लम थी, तो बहुत सारा शिक्षकों ने इम्प्रूवमेंट कर लिया, लेकिन इम्प्रूवमेंट करने के बाद बहुत सारा का सर्टिफिकेट नहीं मिला। उसी को लेकर जो है यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से एक पहल की गई है और एक लेटर लिखा गया है जो कि निदेशक क्षेत्रीय कार्यालय को लिखा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह से आपका भी आपका भी जिस राज्य में है वहाँ के निदेशालय पर आप जो भी टीचर इम्प्रूवमेंट करा लिए हैं, इस तरह का लेटर जारी कराइए और आपके भी राज्य में इस तरह का जो है अपडेट मिल सकता है। तो आपको दोस्तों मेहनत थोड़ी सी करनी पड़ेगी। यहाँ के शिक्षकों ने कुछ प्रयास किया लगातार सचिवालय के चक्कर को लेकर और यहाँ पर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने फाइनली जो एक लेटर जो है लिखा है। तो इस लेटर में देख सकते हैं लिखा हुआ है कि आरटीआई की धारा संशोधन उपरांत राज्य के सभी सरकारी विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को एनआईएस के माध्यम से प्रशिक्षण के संबंध में महाशय उपयुक्त विषय भारत सरकार पत्रांक सत्रह दो दो हज़ार सत्रह दिनांक तीन आठ दो हज़ार सत्रह विभागीय पत्रांक आप देख सकते हैं और दिनांक सोलह छः दो हज़ार सत्रह के आलोक में आरटीआई के धारा तेईस दो में संशोधन किया गया था कि दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस तक सभी राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रारंभिक स्तर यानी डीएलएडी प्रदान किया जाना है। साथ ही यह भी निर्देश दिया था कि एक चार दो हज़ार उन्नीस से किसी भी अप्रशिक्षित शिक्षकों को सेवा में कार्यरत नहीं रखा, उनको सेवा मुक्त करने का जो है प्रारंभ कर दी जाएगी। उक्त संदर्भ में दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस के पश्चात राज्य के सरकारी विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों की सेवा समाप्त करने हेतु विभागीय पत्रांक एक चार दो दो दिनांक बाईस दस दो हज़ार उन्नीस द्वारा दिशा निर्देश निर्गत। जिला स्तर पर संबंधित शिक्षकों की सेवा समाप्ति की दिशा की गई। संबंध में कतीय विभागों द्वारा आदेश पत्र को उपलब्ध कराया गया। और यहाँ पर आगे कहना है कि प्राप्त आवेदनों के आलोक में ज्ञात हो कि वैसे शिक्षक जिनका डीएलएडी का प्रशिक्षण पूर्ण हो गया है, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जिसका पूर्ण हो गया है तथा एनआईएस के माध्यम से पुनः प्लस टू की परीक्षा में शामिल होकर 50 परसेंट या उससे अधिक, यानी जिसका भी 50 परसेंट हो गया है या उससे अधिक, उसका प्रमाण पत्र एनआईएस द्वारा निर्गत नहीं किया जा रहा है। अतः अनुरोध है कि वैसे अभ्यर्थी जिनका डीएलएडी का प्रशिक्षण पूर्ण हो गया है तथा एनआईएस के माध्यम से पुनः प्लस टू की परीक्षा में शामिल होकर 50 परसेंट या उससे अधिक अंक प्राप्त किया है, उसका प्रमाण पत्र निर्गत करने के संदर्भ में यथा कार्रवाई शीघ्र करने की कृपया की जाए। यहाँ पर देख सकते हैं विश्वास जैन प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के द्वारा जो है लेटर जारी किया गया है और ये लेटर देख सकते हैं पाँच तारीख के डेट में ही जारी किया गया है। दोस्तों इस डेट में आ गया था, लेकिन मेरी थोड़ी सी जो है प्रॉब्लम के कारण मैं आपको अपडेट नहीं दे पाया हूँ। तो आज बहुत ही बड़ी जो है राहत भरी खबर यहाँ पर निकल के आई है और पेपर में भी अपडेट आया है। चलिए मैं पेपर को भी दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, नौकरी पर आन पड़ी तो शिक्षा विभाग ने की पहल और शिक्षकों को इम्प्रूवमेंट एग्जाम का सर्टिफिकेट दिलाने को हुआ हस्तक्षेप। और ये जो मैंने अभी लेटर दिखाया वो लेटर जो है शिक्षा विभाग के तरफ से लिखा गया है और रीजनल सेंटर को लिखा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं ये पटना से बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। राज्य में सेवाकालीन प्रशिक्षक डीएलएड प्राप्त कर चुके ऐसे प्रारंभिक शिक्षक मुश्किल में है जिन्होंने इम्प्रूवमेंट एग्जाम के सर्टिफिकेट नहीं मिल पा रहा है, जिसका इम्प्रूवमेंट हो गया है लेकिन उसका सर्टिफिकेट नहीं मिल पा रहा है। और ऐसे शिक्षकों के जो है बारहवीं में इम्प्रूवमेंट एग्जाम सर्टिफिकेट नहीं मिलने से उनकी नौकरी पर आन पड़ी है। इसके मद्देनज़र इस मामले पर अब शिक्षा विभाग प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने हस्तक्षेप किया है और प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने संबंधित शिक्षकों के को बारहवीं के इम्प्रूवमेंट एग्जाम का सर्टिफिकेट उपलब्ध कराने के लिए मुक्त विद्यालय संस्थान के क्षेत्रीय कार्यालय शुक्रवार को जो है पत्र लिखा है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया है नीचे में comment करके बताइए और जिस भी रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं ताकि आपके भी राज्य में दोस्तों इस तरह का अपडेट आए तो आपको दी पा, दे पाऊँ। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है लेटर शुक्रवार को ही जो है प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा जो है लिखा गया है और जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया है, क्योंकि लिंक अभी दोस्तों बंद है, तो जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया है उसका जो है सर्टिफिकेट जारी करने को लेकर शिक्षा विभाग के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार ने जो है पत्र लिखा है। दरअसल शिक्षा विभाग का अधिकार कानून के तहत देश भर में अप्रशिक्षित शिक्षकों को 31 मार्च 2019 तक प्रशिक्षण होना अनिवार्य किया गया था। 1 अप्रैल 2019 से प्रारंभिक विद्यालय में अप्रशिक्षित शिक्षकों की सेवा नहीं ली जा सकती है। सभी जानते हैं कि आरटीआई एक्ट कानून का जो यहाँ पर जो लाया गया था। आगे कहना है कि इसके मद्देनजर प्रारंभिक शिक्षकों को डीएलएडी पाठ्यक्रम के जरिए प्रशिक्षण का जिम्मा, ये जो डीएलएडी का पाठ्यक्रम का जिम्मा जो दिया गया था वो राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय यानी national institute of open NIS को दिया गया था। ऐसे शिक्षकों के लिए जरूरी था कि बारहवीं में 50 प्रतिशत अंक हो। इसमें कम अंक वाले राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान फिर से बैठने और इम्प्रूवमेंट करने का मौका दिया। अब 1 अप्रैल 2019 आप शिक्षकों को सेवा की कार्रवाई चल रही है। यानी दोस्तों यहाँ पर एनआईएस डीएलएडी के साथ साथ इम्प्रूवमेंट करने का भी मौका दिया था, जिसका भी 50 परसेंट से नहीं था। वैसे शिक्षक का जिसका 50 परसेंट में अंक नहीं हुआ है, उसका एनसी प्रॉब्लम यानी एनसी सर्टिफिकेट दिख रहा होगा। तो दोस्तों बहुत सारा टीचर का जो है इम्प्रूवमेंट कर लिया है, उसका सर्टिफिकेट नहीं मिल पा रहा है। तो उसी को लेकर जो है शिक्षा विभाग के तरफ़ से जो है हस्तक्षेप यानी पहल किया गया है और ये क्षेत्रीय कार्यालय को लिखा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं आगे कहना है कि इस बीच कतीय शिक्षकों ने आवेदन से शिक्षा विभाग को जानकारी मिली है और इसे जो है शिक्षा विभाग को जानकारी मिला है, तब ये लेटर जारी किया गया है। तो आपके भी राज्य में अपने शिक्षा निदेशालय का जो इस तरह का लेटर जो, जो है भेजिए और आपने शिक्षा विभाग को आवेदन दीजिए कि हमारे भी यहाँ पर शिक्षक जो है इम्प्रूवमेंट कर लिया है तो आपने रीजनल सेंटर को जो है पत्र लिखाने को लेकर आप जो है उसे प्रेरित कर सकते हैं शिक्षा विभाग को। जो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये जो राहत की खबर आई है यहाँ पर पटना से, वैसे शिक्षक जिसका डीएलएड पूर्ण हो गया है तथा राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान से पुनः बारहवीं का परीक्षा शामिल होकर 50 परसेंट अंक जो है प्राप्त किया है, उनका प्रमाण पत्र राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान नहीं निर्गत किया जा रहा है। इस बात का उल्लेख प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने क्षेत्रीय कार्यालय को पत्र लिखकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने अपने पत्र में बिहार राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान के क्षेत्रीय निदेशक से कहा है, वैसे अभ्यर्थी जिसका डीएलएडी का पाठ्यक्रम राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान पुनः यानी परीक्षा दिया है, उसका शामिल होकर 50 परसेंट हो गया है, उसको जो है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अधिक हो गया उसका सर्टिफिकेट निर्गत कराने को लेकर कार्रवाई की जाए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया है उसको लेकर जो है शिक्षा विभाग यानी बिहार सरकार की तरफ से लेटर जो है लिखा गया है और इस लेटर में लिखा गया है कि जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया है उसका जो है सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाए। तो इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना ही। कोई भी अपडेट आएगा तो इस चैनल के माध्यम से आप लोग को दी जाएगी। तो इस अपडेट में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।